मेरे को भी उतनी कुछ खास पसंद नहीं आई, मतलब
बिल्कुल भी पसंद नहीं आई, बिल्कुल भी।
और रिग्रेट हो रहा है कि क्यों देख के आए।
यहाँ से लौड़ा फेंक के मारूंगा ना।
जिसने पुरानी सारी स्पाइडरमैन देखी है ना, उसी को समझ में आएगी ये।
क्या किया ये sourav तूने, ये क्या किया? No hate to Saurav Joshi. देखो मैं आज अपनी शक्ल नहीं दिखा रहा क्योंकि मेरी सच में फट रही है, क्योंकि दस मिलियन वाले यूट्यूबर को रोस्ट करने जा रहा हूँ। हालांकि ये पहली बार नहीं है, लेकिन जो भी मेरी फेवरेट मार्वल मूवी की पिछली मूवीज का कॉन्सेप्ट जाने बिना उसकी बेइज्जती कर सकता है तो मैं कैसे शांत बैठ जाऊं। तो आज हम इसी बहाने से ककड़ी मास्टर के नाम की सुपारी लेते हुए उस सुपारी को तंबाकू बना डालेंगे और उसके बाद नए साल की शाम आने से पहले ही sourav उर्फ ओवररेटेड जोशी की गंदी गेंद फाड़ेंगे। तो शुरू करने से पहले जगाते हैं अंदर परशुराम और करते हैं सादर प्रणाम। sourav joshi यूनिवर्स का एक ऐसा इकलौता चमकता हुआ सितारा जो कि अपने घर के कोने कोने में से खुरपैच डाल के कंटेंट को खोद के निकाल लेता है, और कभी कभार तो उसके रिश्तेदारों का लड़का ही उसके घर में कंटेंट की बाहर ले आता है। और कभी कभार तो sourav की ऑडियंस को इतनी ज्यादा कंफ्यूजन हो जाती है कि वो उससे ज्यादा उसके भाई को देखने लगती है, और कभी कभार तो sourav से ही बोल देती है,
चल चंगा।
कौन है तू? ठीक है, good morning, welcome to my new vlog.
तो हाल फिलहाल में ये हमारा स्पाइडरमैन नो वे होम देखने गए थे, जो कि एम सी यू के स्पाइडरमैन की थर्ड इंस्टॉलमेंट वाली मूवी है, जिसमें पुरानी मूवीज को छोड़ो इन्होंने सबसे शुरुआत वाली स्पाइडरमैन भी नहीं देखी। क्या बात कर रहे हो यार, वो हमारे चाचा ताऊ तक ने देख रखी है।
लानत है तुम लोग पे, लानत।
अब ये वाली मीम मत चेप देना कि भैया मैंने स्पाइडरमैन की नो वे होम वाली मूवी नहीं देखी तो सोसाइटी मुझे कैसे एक्सेप्ट करेगी। मैं एक बेसिक बात कर रहा हूँ, जिन्होंने देखी है अधिकतर लोगों ने तो देखी ही होगी, आज के टाइम में कौन नहीं देखता, और जिन्होंने नहीं भी देखी वो मेरी तरफ से माँ चुदा है, मुझे क्या करना। चलो उन लोगों ने तो नहीं देखी, लेकिन इन महाराज ने देखी तो क्यों देखी? अधिकतर सभी जानते हैं कि मार्वल की सारी मूवीज एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड होती हैं, तो तुमको सारी देखनी पड़ती हैं, तब जाके तुमको स्टोरी समझ में आती है। और दूसरी तरफ तुम ना तो कोई स्टोरी जानते हो ना तुम्हें घंटा स्पाइडरमैन के बारे में पता है, ऊपर से बुराई और करके आ रहे हो कि बहुत ही टट्टी मूवी थी।
मैंने पुरानी वाली देखी तो मुझे ज्यादा समझ में नहीं आई।
अरे तो मेरे भाई इससे पहले वो पिक्चर्स देखनी चाहिए थी ना, तब जाके ये पिक्चर देखता तभी तो समझ में आती। खैर इतना कॉमन सेंस होता तो भाई आज व्लॉगिंग क्यों कर रहा होता। No hate to Saurabh Joshi. खैर अब डिसलाइक करते करते यहाँ तक देख लिया है तो अब पूरा देख के जाना, क्योंकि जो मैंने शुरुआत में कहा था वो झूठ कहा था। आखिर sourav को स्पाइडरमैन नो वे होम क्यों पसंद नहीं आई? क्या sourav joshi चूतिया है? क्या sourav ने पीयर प्रेशर में आकर ये मूवी देखी? इस सवाल के जवाब के लिए हमने अपने साथ बड़े ही गांडू एक्सपर्ट बुलाए हैं, जिनका नाम है मिस्टर लवण भास्कर चूरन खाने वाला लवण प्रसाद। ये हमारे साथ लाइन पे पहले ही जुड़ने वाले थे, लेकिन आज जुड़ चुके हैं। नमस्कार सर, कैसे हैं आप? वो जरा एक सेकंड, चूरन सूंघना था, टट्टी नहीं कर ली है।
बाप की दाढ़ी में झरा के नाती।
सर आज का मुद्दा ये है कि ये जो फैमिली व्लॉगर्स हैं, इतने से व्यूज के लिए इतनी अच्छी मूवी के पुराने पार्ट देखे बिना उसको घटिया कैसे बता सकते हैं? देखिए ये सवाल थोड़ा सा पेचीदा है, पहले हमको थोड़ा सा पात लेने दीजिए।
अरे मैं तो ये कह रहा हूँ कि बहनचोद जी पूरी की पूरी फैमिली व्लॉगिंग ही बेकार जान रहा है। बच्चे को बदतमीज बनाओ और उसी पे ही व्यूज ले जाओ, ये काहे की तमीज है भाई। पॉइंट टू बी नोटेड, अब ये चश्मा आज से आपका हुआ, कहीं और जाके अपनी गांड मराइए और हमें काम करने दीजिए, आपका काम यहीं तक था। कट करो बहनचोद लाइन, मैं वापस आऊंगा। तो ये हैं आजकल के टॉप क्लास इंडियन ब्लॉगर्स जिनको इतना नहीं पता कि अच्छी मूवी देखने के लिए उसके पहले के पार्ट्स भी देखे। खैर साल का आखिरी दिन है तो किसी से पंगा लेके उसकी गांड में उंगली नहीं करी तो किस बात का साल। वैसे ही इस साल में सेकंड वेव में हो गया बुरा हाल।
छोड़ो।
हाल ही में sourav joshi इंडिया के बहुत ही number one most popular vlogger बन चुके हैं, जिसकी वजह से इनके सारे के सारे व्लॉग्स लगातार ट्रेंडिंग में आते हैं।
तेरी गांड क्यों चलती है?
लेकिन मुझे ये बात समझ में नहीं आ रही कि उसमें ट्रेंडिंग आने का ऐसा है क्या। नहीं माना कि यूट्यूब के भ्रष्टाचार की वजह से यूट्यूब का ट्रेंडिंग पेज भी पूरा का पूरा भ्रष्ट हो चुका है, लेकिन इतना भ्रष्ट पूरी तरीके से चूतिया गए हो क्या? रोज रोज एक ही टाइप की चीज देख के बोर नहीं हो जाते?
Hey guys good morning. वैसे गुड मॉर्निंग है नहीं,
बात तो सही है। <laughs>
मैं बताता हूँ ना क्या हो रहा है। लॉकडाउन के चक्कर में सबके पिछवाड़े हो गए हैं आलसी, तो हर किसी को अपने ही लाइफस्टाइल जैसे मैचिंग करने वाले बंदे की वीडियोस देखना पसंद आने लगा है, पता नहीं क्यों। और अगर अब की बार लॉकडाउन फिर से हो गया तो लग रहा है मेरे को भी कैमरा लेके उतरना पड़ेगा सड़क पे। अब सवाल यह आता है कि पिछली मूवीज नहीं देखी थी तो पिक्चर देखने गया ही क्यों, पुष्पा देख लेता। यही होते हैं मेरे भाइयों डेली व्लॉग डालने के साइड इफेक्ट्स। रोज रोज कंटेंट बनाने के चक्कर में आपको वो वो अनएक्सपेक्टेड चीजें तक करनी पड़ जाती हैं जिसका आपका अंदर से मन भी ना कर रहा हो, लेकिन मजबूरी है, नहीं डालोगे तो रिकॉर्ड टूट नहीं जाएगा तीन सौ पैंसठ दिन का। No hate to Saurabh Joshi. वो बात छोड़ो, आज गेम में ये लड़की कैसे मेरे पीछे भाग रही है? लगता है इस नाचीज मकौड़े की ट्रेनिंग तेरे काम आ रही है आर्यन, क्या बात है। खैर जिंदगी में बहुत सारे गम है, किसी के पास ज्यादा है तो किसी के पास कम है, इसलिए हम किसी के पीछे दौड़ते नहीं और दौड़ते हैं तो उसे छोड़ते नहीं। तो कृपया करके हम इनके प्यारे बाहर वाले प्रियजनों के लिए कह देते हैं साफ साफ कि हम जब अपनी पे आते हैं तो हम पेल ही देते हैं, हम किसी से नहीं डरते।
तो हमें गन उन दिखाने की जरूरत नहीं है ना, हमारी तू झांटे उखाड़ सकता है।
भाई कांप रहा हूँ, मेरा कैमरा भी कांप रहा है। नहीं कैमरा तो नहीं, हाथ कांप रहे हैं।
अच्छा
कैमरा कांपना तो चलो ठीक बात है, लेकिन हाथों का कांपना तो कोई अलग लक्षण का संकेत देता है। जोक था भाई, जोक था यार, चप्पल मत निकालो भाई। जब इतनी ही ठंड लग रही है तो एक लेयर वाले स्वेटर और शर्ट पहन के घर से बाहर निकल के नेता बनना जरूरी है क्या? sourav भाई तुम बर्फ देखने आए हो, खुद को बर्फ बनाने नहीं।
ओ भाई बर्फ गिर रही है, ये देखो।
नहीं मैं तो अंधा हूँ।
लाइफ की पहली बर्फ गिरते हुए देख रहा हूँ, वो भी रात के ढाई बजे, अकेले बाहर जंगल पे, बाकी सब सो चुके हैं।
दो चार बातें और बता देता, जैसे कि जमीन पे कीड़े रेंग रहे हैं, जंगल में दूर किनारे शेर और शेरनी का सहवास चल रहा है, जिसमें शेरनी पूरी तरीके से मूड में है और सहवास के लिए तैयार है, और बार बार सहवास करने के बाद शेर की थकान साफ झलकती है। हंसने की बात नहीं है, मैं कह रहा हूँ ना, मैं कहता ही रहूंगा और बार बार कहता रहूंगा कि ये सारा का सारा डेली व्लॉगिंग का कसूर है। अच्छे खासे आदमी का दिमाग खराब कर दिया बेचारे का। No hate to Saurabh Joshi.
चलो बर्फ गिरते हुए भी देख लिए, अब गिरने देते हैं इसको।
हाँ, आपका परमिशन देना तो जरूरी है ना। <laughs> तो अब इसकी बर्फ देख के मेरे को भी थोड़ी थोड़ी ठंड लगने लगी है, तो मुझे भी जाना पड़ेगा। तो जाते जाते आखिर में बस यही कहना चाहता हूँ, no hate to Saurav Joshi. सच में भाई no hate to Saurav Joshi, बहुत अच्छा काम कर रहा है लड़का, और रोस्ट है भाई, रोस्ट की तरह लेना चाहिए। फिर भी अगर तुम नहीं समझते तो तुम आज से छह साल पीछे जी रहे हो, और अगर समझ गए हो तो एज ऑलवेज सब्सक्राइब वाले बटन को तोड़ के बाजू वाले घंटे के पर लगाना मत भूलना बेबे। मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, अच्छी अच्छी बातें करो तो अच्छी अच्छी करेंगे, गालियां बकोगे तो।
गांड फाड़ के रख देंगे।
और आज रात आने वाली इस साल की आखिरी रात है। मुझे देखने वालों के जवानी के जोश सबके साथ हैं, गर्लफ्रेंड या बेस्ट फ्रेंड सबके पास है, और मेरे पास रजाई के अंदर सिर्फ एक हाथ है। चलो मेरे मूड की ऐसी तैसी, तुम लोग खुश रहो, सुरक्षित रहो, आबादी से रहो और मजे करो जिंदगी के रात भर। एब्सोल्यूट रंडी विजय मकौड़ा एंड the whole team की तरफ से तुम सबको wish you a very very happy new year baby. तो मिलते हैं नेक्स्ट ईयर इसी जोश इसी जलवे के साथ। तब तक के लिए आपका अपना एब्सोल्यूट और दुश्मनों की।
चलो आओ थोड़ा मूड बनाया जाए।
क्या बात है।